नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप उमीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और सवागत है आप सभी का नियो वल्टे के ओफीशल यूटूब चैलेंड में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे DRDO की नई भरती के बारे में तो फाइनली DRDO यानि की Defense Research and Development Organization की तरफ से टोटल एक नहीं दो नोटिफिकेशन ओफीशली जारी हो चुके हैं जो की इस साल 2023 की नई भरती के हैं और दोस्तों सब सची बाती है कि DRDO की इन दोनों भरतीयों के लिए आपकी कोई भी एक्जाम नहीं होने वाली है मतलब बिना एक्जाम के सीधी भरती के माध्यम से आपको ये नौकरी मिलने वाली है तो अगर आप भी एक गवर्मेंट जो पाना चाहते हैं सीधी भरती के माध्यम से तो DRDO की इस वेकेंसी के लिए अपलाई जरू कीजेगा और आपको बता दें कि ये जो वेकेंसी है ओल इंडिया की जोब है मतलब इंडिया के किसी भी स्टेट या डिस्टिक में रहते हैं दोस्तो तो आप सभी के इंडियेट्स मेल और फिमेल अपलाई का सकते हैं और यहां पर सालरी 70,000 पर मन्त मिल रही है तो सालरी भी काफी अच्छी यहां पर आपको देखने को मिल रही है तो अपलाई कीजेगा बट उससे पहले वीडियो को कंप्लेट जरू देएगा क्योंकि हम आपको इस वेकेंसी की डिटेस में जानकाई देंगे जैसा कि इस वेकेंसी के लिए सेलेक्शन का प्रोसेस क्या है कौन-कौन से कैंडिडेट्स अलिजीबल है आप इदन कब से कब तक चलेंगे और अपलाई कैसे का ना है डिटेस में आपको जानकाई देंगे बस वीडियो को लास्ट दक जरू देखेगा और आगे बढ़े उससे पहले आप सभी से शिकायत भी है आप वीडियो देखते हैं बट लाइक नहीं करते तो जादा से ज़एदा वीडियो को लाइक किजेगा और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर किजेगा रोशना सी परकार सरकारी नोकरी की जानकरी सबसे पहले पाने के लिए हमारे यूटूब चेनल को सब्सक्राइब कीजेगा और बेल आइकन जरू दबाए ताकि हर एक नई भरती का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके बेल आइकन को दबा करके ओल कर दीजेगा ठीके चली दोस्तों आगे बढ़ते हैं बात करते हैं आज की लेटेस्ट सिकुर्मेंट के बारे में अफिशन नोटिफिकेशन एक नहीं टोटल दो वेकींजी के जारी हो चुके हैं डियाडियो की तरफ से जो की बिना एक्जाम के सीधी भरती के हैं male female सभी के इंडियेट्स अप्लाई कर सकते हैं और आप इंडिया के किसी भी city में रेते हैं तो अप्लाई कीज़ेगा last date जो है इसकी 29 सप्टमबर 2023 से मतलब आवेदन जो है online शुरू हो चुके हैं 29 सप्टमबर से पहले अप्लाई कीज़ेगा 70,000 पर मन्द आपको सारी मिल रही है तो चलिए details की जानकरी के लिए आपको सीधा website पर लेके चलते हैं तो यह हमारी official website है जो की top education website है इंडिया की tips वारे लड़ पर टुडेक्स वाईजे यहाँ पर आपको सबसे पहले नई job की जानकरी जाती है तो website पर आ चुके हैं दोस्तों और बात करने जा रहे हैं DRDO की दो नई भरती के बारे में जिसका notification officially जारी हो चुका है तो DRDO की तरब से सबसे पहले नंबर की जो भरती है वो आपके सामने है Defense Research and Development Organization DRDO RAC की तरब से हैं यहाँ पर जो post जारी की गए है प्रोजेक्ट साइंटिस्ट की है जो की B-grade की है 204 post पर vacancy निकाली गई है जिसके आविधन online मागे जा रहे हैं Already start हो चुके है All India की job है selection का process के वल personal interview के मात्यम से रहेगा आपका कोई भी exam नहीं होगा सीधी भरती है salary आपको 70,000 पर month में रही सतर हजार रुपे महीना आपको सारी मिल रही है और age limit जो है कम से कम 18 साल है maximum जो है 40 साल है application fees general OBC के लिए 100 रुपे है जिसका permit आपको online करना है बाकि HCST से कोई भी charges नहीं लिया जा रहा है education qualification में अगर आप bachelor degree पास है तो आप eligible है apply कर सकते हैं engineering में या फिर master degree के अंदर ठीक है वहीं दोस्तों इसके आविदन जो है already start हो चुके है आविदन आपसे online मागे जा रहे है 29 September तक आप apply कर सकते हैं यहाँ पर आपको click करना है आप सिधा नहीं page प्राजेंगे यहाँ पर आपको notification का link मिलेगा और apply करने का link है रहा यहाँ पर आप click करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से एक interface आएगा जिसमें आपको register करना होगा सबसे पहले register करने के बाद में आपको यहाँ पर login करना है और apply करना है वाकि complete जानकरी जो है आप यहाँ पर click करके notification से ले सकते हैं apply भी का सकते हैं चली अब आगे बढ़ते हैं दूसरे number की vacancy की बात करते हैं जो की DRU की तरफ से apprentice की vacancy है तो DRU की तरफ से आप दिसकते हैं graduate apprentice trainee और technician diploma apprentice trainee की vacancy का notification भी जारी हो चुका है टोटल चोपन पोस्ट पर भरती निकाली गई जिसका apply करने का process online रहेगा All India की job है selection का process के बले मेरिट के आधार पर रहेगा ठीक है बिना exam के age limit जो है 18 से 27 साल है I.S.U.A. में चूट भी है salary आपको 10,000 से 12,000 रुपे as a stafford मिलेगा job location All India की है application fees general OBC के लिए so है जिसका payment आपको online करना है बाकि SCST के लिए free qualification में 10th pass या फिर I.T.A. Diploma degree pass candidates जो है apply का सकते है इसके आवे दिन जो है already started के है 6 October तक आपको apply करना है यहाँ पर आपको मिलेगा notification का लिए यहाँ पर आप check out कीजेगा आप देसे हैं DRU की तरफ से notification जारी किया गया देसिए से ट्वाट ली करना है यहाँ जापको थे तरफ सत्तूंि टूचको से जारी का भाटे से जारी के जारी करना है बाटे से चांवे जारी का ठूटे क्वाटे कीजेगा